दोस्तों, म्यूचुअल फंड बिल्कुल मत करना। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, मैं ये आपसे कह रहा हूं कि म्यूचुअल फंड बिल्कुल मत करना तब तक जब तक आपको इससे जुड़ा हुआ सही जानकारी आपके पास ना हो। तो दोस्तों, जाहिर सी बात है कि आज का ये वीडियो बनने जा रहा है म्यूचुअल फंड से रिलेटेड, लेकिन सवाल यहाँ पर यह भी आता है कि म्यूचुअल फंड से रिलेटेड तो काफी सारा वीडियोस ऑलरेडी यूट्यूब पे है, तो मैं क्या आपको नया सिखाने वाला हूं। तो यहाँ पे मैं एक चीज आपको कहना चाहूंगा दोस्तों कि मैं जब भी कोई वीडियो बनाता हूं वहां से कुछ ना कुछ नया जानकारी आपको जरूर से मिलता है। तो वैसे ही एक दावे के साथ मैं आज भी ये कह सकता हूं कि आज का जो ये वीडियो बनने जा रहा है यहां से म्यूचुअल फंड से रिलेटेड काफी कुछ नया जानकारी आपको मिलेगा। तो वीडियो को आपको एंड तक जरूर से देखना है दोस्तों, बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि बहुत जानकारी इकट्ठा करके फिर मैं ये वीडियो आपके लिए बना रहा हूं। और दोस्तों, और एक चीज आपको बताना चाहूंगा कि म्यूचुअल फंड जो है वो इतना छोटा सा सिलेबस नहीं है, वो बहुत ही बड़ा, बहुत ही वास्ट सिलेबस है जो कि एक क्रिएटर के लिए एक वीडियोस में कवर करना बहुत ही मुश्किल है। तो म्यूचुअल फंड से रिलेटेड ये मेरा पहला वीडियो बनने जा रहा है। अगर आपको अच्छा लगे तो आप कमेंट जरूर से करना, इससे रिलेटेड मैं दूसरा वीडियोस भी आपके लिए लाऊंगा। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और म्यूचुअल फंड के बारे में कुछ नया सीखते हैं। सो हे गाइस, मैं प्रसून आपका स्वागत करता हूं आपका अपना YouTube channel Tech Browser में। तो चलिए दोस्तों, एक डुबकी लगा ही लेते हैं टेक्नोलॉजी के समुंदर में। दोस्तों, आज के इस वीडियो से एक नया चीज जो डेफिनेटली आप सीखने वाले हो वो यह है कि कौन सा टाइम परफेक्ट होता है म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने के लिए, क्यों लोग म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने के बाद लॉसेस का सामना करते हैं। तो ये चीज मैं वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक आपको जरूर से देखना है। लेकिन यहाँ पे और एक चीज है दोस्तों, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना, क्योंकि उससे रिलेटेड और भी कुछ इंफॉर्मेशन मैं टाइम टू टाइम वीडियो में आपको देता रहूंगा। दोस्तों, Mutual Funds सुनने में जितना क्रिटिकल लगता है, जितना वास्ट लगता है, एक्चुअल में उतना है नहीं। दोस्तों, मैं आज बहुत ही आसान भाषा में आपको म्यूचुअल फंड का कॉन्सेप्ट देने वाला हूं, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा सवाल है जो जानना आपके लिए बहुत ही जरूरी है ताकि आप म्यूचुअल फंड के कॉन्सेप्ट के ऊपर कॉन्सेंट्रेट कर पाओ। वो सवाल यह है कि दोस्तों, म्यूचुअल फंड किसके लिए सही है? तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूंगा Mutual Funds सभी के लिए सही है। जो चाहते हैं कि मैं आज इन्वेस्ट करूं, मुझे ओवर द लॉन्ग पीरियड एक अच्छा खासा रिटर्न मिले, उसके लिए भी म्यूचुअल फंड सही है। जो चाहते हैं कि भैया मैं आज इन्वेस्ट करूं और कल मेरा पैसा डबल हो जाए, उसके लिए भी म्यूचुअल फंड सही है। और जो चाहते हैं कि भैया मैं आज इन्वेस्ट करूंगा और यहां से डेली का जो मेरा नीड्स है वो रेगुलर इनकम के जरिए पूरा हो सके, तो उसके लिए भी Mutual Funds सही है। तो आखिर में दोस्तों वो सवाल आ ही गया कि म्यूचुअल फंड एक्चुअली क्या है। दोस्तों, म्यूचुअल फंड को समझने से पहले एक छोटा सा प्रॉब्लम है जो रेगुलर लाइफ में होता ही रहता है हम लोगों के साथ। वो प्रॉब्लम के बारे में थोड़ा सा सोचना। प्रॉब्लम ये है कि आप चाहते हो कि केएफसी में जाके चिकन बकेट खरीदे, लेकिन आपके पास है सिर्फ सौ रुपए और उस चिकन बकेट का जो प्राइस है वो है थाउजेंड रुपीज, तो वो आप कैसे खाओगे? तो दोस्तों, इसका सोल्यूशन है Mutual Funds.
जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, इसका सोल्यूशन है Mutual Funds. वो कैसे, आइए आपको समझाते हैं। तो दोस्तों, आप मान लो आपके पास चार पांच फ्रेंड्स हैं, आपके पास सौ रुपए है लेकिन दूसरे के पास जो है तीन सौ रुपए है, किसी और के पास दो सौ रुपए है। ऐसे करके आप लोग जो चार पांच दोस्त हैं, आपके पास टोटल हजार रुपए बन जाता है। तब जाके आप क्या कर सकते हो, वो वाला चिकन बकेट खरीद के ला सकते हो। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि किसी एक बंदे को इसका जिम्मेदारी लेना पड़ता है कि भैया ये जो कलेक्शन है, पैसा को तो कलेक्ट करना पड़ेगा ना मेरे भाई। पैसा जो कलेक्ट करेगा वो कलेक्ट करके पैसा लेके जाएगा केएफसी में, चिकन बकेट को खरीद के लाएगा और आप में डिस्ट्रीब्यूट कर देगा। तो दोस्तों, इस एग्जांपल से आपको क्या पता चलता है, कोई एक बड़ा सा चीज है जिसको खरीदने का इनफ पैसा आपके पास नहीं है, लेकिन आप ही की तरह और दस लोग हैं जो वही चीज खरीदना चाहता है, लेकिन उसको खरीदने का उन लोगों के पास भी इनफ पैसा नहीं है। तब जाके आप लोग क्या करते हो, आप लोग एक पुल क्रिएट करते हो। पुल मतलब जहां पे सब लोग अपना अपना पैसा डालते हैं, जो जितना हो सके अपना पैसा डालकर वो वाला अमाउंट इकट्ठे करके वो चीज खरीद के लाते हो और अपने आप में डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हो। उसको कहते हैं दोस्तों Mutual Funds. यहाँ पे और एक चीज आपको बताया था कि ये जो पैसा आप डाल रहे हो उसको कलेक्ट करने के लिए एक बंदा तो चाहिए जो उसको कलेक्ट करेगा और वो बड़ा सा चीज खरीद के आपको ला के देगा और आप में डिस्ट्रीब्यूट करके देगा। तो वही होता है दोस्तों एसेट मैनेजमेंट कंपनी, जिसके पास होता है Mutual Funds का वो पूल जहां पे आप पैसा डालते हो और उस पैसे को इकट्ठे करके वो कोई बड़ा शेयर खरीदता है या फिर कोई बड़े स्टॉक में इन्वेस्ट करता है या फिर कोई गवर्नमेंट सिक्योरिटीज खरीदता है या फिर कोई गोल्ड में इन्वेस्ट करता है या फिर एग्रीकल्चरल सेक्टर्स में इन्वेस्ट करता है, आईटी सेक्टर्स में इन्वेस्ट करता है। ऐसे बहुत सारे जगहों पे इन्वेस्ट करते हैं क्योंकि उनके पास होते हैं पैसे इन्वेस्ट करने का एक्सपर्ट्स जो आपके बिहाफ पे इन्वेस्टमेंट करता है और अच्छा खासा रिटर्न कमा के आपको वो रिटर्न देता है। और आप जितना पैसा पुल में डाल रहे हो उसके रिटर्न में आपको जो मिल रहा है उसका कैलकुलेशन होता है यूनिट से। मतलब आप जितना पैसा डाल रहे हो उसके हिसाब से आपको उतना यूनिट मिलेगा। आप उस यूनिट को आप चाहो तो सेल भी कर सकते हो, उस यूनिट को चाहो तो फिर से परचेज भी कर सकते हो। ऐसे करके चलता है Mutual Funds का कॉन्सेप्ट। यहाँ पे और एक चीज है दोस्तों, ये जो कंपनीज हैं एसेट मैनेजमेंट कंपनीज, जो कि Mutual Funds कंपनीज के बारे में भी आप शायद से जानते होंगे, वो आपके लिए इतना परेशानी क्यों झेलेगा? वो इसलिए झेलेगा क्योंकि यहाँ से two to three percent commission उसको मिलता है। हर एक म्यूचुअल फंड से वो अपना two to three percent commission अपने पास रखता है, जिससे वो अपना जो एक्सपर्ट है, जो एक्सपर्ट आपके बिहाफ पे पैसा डालता है, उनको वो पेमेंट करते हैं और अपना भी पेट भरते हैं। जहां पे पैसा इन्वेस्ट करने का सवाल आता है, वहां पे एक बड़ा सवाल ये आता है कि सिक्योरिटी, मतलब आप जिसको पैसा दे रहे हो वो अगर आपका पैसा लेके भाग गया तो, तो आप क्या करोगे? क्या वो ट्रेसेबल है? जी हाँ दोस्तों, ये जो एसेट मैनेजमेंट कंपनीज हैं वो ट्रेसेबल है, मतलब वो एवे ही आपका पैसा लेके भाग नहीं सकता है, क्योंकि ये जो एसेट मैनेजमेंट कंपनीज होते हैं वो सेबी के द्वारा रेगुलेटेड होते हैं। सेबी मतलब securities and exchange board of India, जो कि एक गवर्नमेंट बॉडी है जो कि रेगुलेट करते हैं इन सारे जो Mutual funds कंपनी है या फिर एसेट मैनेजमेंट कंपनीज हैं, उनको वो रेगुलेट करते हैं सेबी। जैसे बैंक्स को रेगुलेट करते हैं आरबीआई, वैसे ही इन सारे कंपनीज को रेगुलेट करते हैं सेबी। तो दोस्तों म्यूचुअल फंड क्या है, उम्मीद है सही से आप समझ चुके होंगे। अब Mutual Funds का टाइप्स होते हैं, अलग-अलग टाइप्स। कौन से म्यूचुअल फंड में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए वो उस टाइप्स के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कि वीडियो के शुरू में मैंने आपसे कहा था कि भैया म्यूचुअल फंड सभी के लिए सही है, सभी के लिए सही है, लेकिन वो डिपेंड करता है उन टाइप्स के ऊपर कि आप क्या चाहते हो, तो आपको कौन से टाइप्स के म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा एक टॉपिक है दोस्तों। अगर इसके बारे में आपको डिटेल में जानना है तो कमेंट जरूर से कीजिएगा नीचे। ये वाला वीडियो आपको कैसा लगा, अगर इस वीडियो का सेकंड पार्ट चाहिए तो सेकंड पार्ट में मैं आपको बताने वाला हूं कि कौन सा टाइप्स है और कौन से टाइप्स में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, आप क्या चाहते हो और उस हिसाब से कौन सा टाइप है आपके लिए परफेक्ट। तो कमेंट जरूर से कीजिए, तो इसका सेकंड पार्ट भी मैं जरूर से लाऊंगा। अभी दोस्तों बात करते हैं जो वीडियो के शुरू में मैंने आपसे कहा था कि कौन सा टाइम परफेक्ट होता है म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने का। दोस्तों एक बहुत ही फेमस मुहावरे हैं, वो कुछ ऐसा है, the best time to plant a tree was 20 years ago, the second best time is now. इसका मतलब क्या है, एक पेड़ लगाने का सही मौका जो था वो 20 साल पहले था और दूसरा सही मौका जो है वो है अब, क्योंकि वो 20 साल पहले वाला मौका तो आप गंवा चुके हो, तो आपका सही मौका कब है, अब है। तो दोस्तों म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने का कोई पर्टिकुलर टाइम ही नहीं होता है, आप जब चाहो यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो, बशर्ते आपके जेब में पैसा होना चाहिए। सिर्फ पाँच सौ रुपए से आप Mutual Funds शुरू कर सकते हो। और यहाँ पे अगर आप एज लिमिट की बात करो तो यहाँ पे कोई एज लिमिट ही नहीं है। एक छोटा सा बच्चा जिसको गिफ्ट्स में कुछ पैसा मिलता है, पॉकेट मनी से कुछ पैसा मिलता है, वो उस पैसे को भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकता है अपने नाम से। अगर कोई बड़े बुजुर्ग हैं जिनके पास थोड़ा बहुत पैसा है, वो भी चाहे तो म्यूचुअल फंड शुरू कर सकते हैं। और आप और मैं अगर चाहूं तो मेरे भाई मैं कभी भी Mutual Funds शुरू कर सकता हूं। तो Mutual Funds शुरू करने का कोई सही मौका नहीं होता है, आप जब चाहो Mutual Funds शुरू कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने के बाद कुछ लोग जो हैं लॉसेस का सामना करते हैं। वो क्यों करते हैं? क्योंकि उनको पता ही नहीं है कि कौन से टाइप के म्यूचुअल फंड में उनको इन्वेस्ट करना है। तो म्यूचुअल फंड का टाइप्स के बारे में जानना भी बहुत ही जरूरी है मेरे दोस्त। उसके बारे में अगर जानना है तो नीचे कमेंट जरूर से करना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। आपके कमेंट के हिसाब से मैं अगला वीडियो जरूर से बनाऊंगा, जहां पे मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से टाइप्स होते हैं Mutual Funds के और उन टाइप्स में से आपके लिए कौन सा परफेक्ट टाइप्स होगा जहां पे आप इन्वेस्ट करके अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हो। ये वीडियो आपको कैसा लगा वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, अगर अच्छा लगे तो इसका सेकेंड पार्ट भी मैं जरूर से लाऊंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।